नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे Hindi sahitya ka itihas. इसके अंतर्गत हम देखेंगे हिंदी साहित्य Itihas lekhan ki paramparaएं, kalvibhajan aur namakaran। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले हम देखते हैं कि हिंदी साहित्य इतिहास की जो लेखन परंपरा है वो कहाँ से शुरू हुई। दोस्तों यूं तो जो हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखने की परंपरा मानी जाती है वो बहुत पहले से मानी जाती है, लेकिन जो प्रामाणिक हमें मिलता है लिखित रूप में वो है कि 19वीं शताब्दी से पूर्व लेखों, लेखकों और कवियों ने अनेक ग्रंथों की रचना की, किंतु इनमें कालक्रम, संवत आदि का अभाव होने के कारण इन्हें इतिहास की संज्ञा नहीं दी जा सकती। देखिए 19वीं शताब्दी से पूर्व लिखा तो गया, लेकिन उसमें क्या था, अनेक ग्रंथों की जो रचना थी उसमें कालक्रम और संवत आदि का अभाव था, तो इसके लिए उनको क्या दिया गया कि इतिहास की संज्ञा उनको नहीं दी जा सकती थी। इसलिए जो इतिहास लेखन की परंपरा मानी जाती है वो मानी जाती है 19वीं शताब्दी से। तो जो उस समय की प्रमुख रचनाएं थी देखिए 19वीं शताब्दी से पहले की, जिसमें चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, भक्तमाल इत्यादि। तो ये जो रचनाएं थी ये इससे पहले रची गई हालांकि, लेकिन इनमें क्या था, इनमें कुछ चीज़ों का अभाव था, तो इसलिए इनको क्या कहा जा सकता था कि ये इतिहास ग्रंथ नहीं थे। और पर्याप्त, पर्याप्त जानकारी के अनुसार हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा 19वीं शताब्दी से ही शुरू हुई है। तो मतलब कि 19वीं शताब्दी में, मतलब 1800 के आसपास, देखिए नीचे लिखा भी है कि हिंदी भाषा में साहित्य इतिहास ग्रंथ सर्वप्रथम 1873 ईस्वी में महेश दत्त शुक्ल द्वारा लिखा गया। इनके ग्रंथ का नाम भाषा काव्य संग्रह है। तो देखिए जो हिंदी भाषा में लिखा गया सबसे पहले जो साहित्य इतिहास ग्रंथ, वो किसके द्वारा लिखा गया है, महेश दत्त शुक्ल के द्वारा लिखा गया, और इनके ग्रंथ का नाम है भाषा काव्य संग्रह। यहां पर आपने ध्यान रखना है हिंदी भाषा में लिखा गया साहित्य इतिहास ग्रंथ, तो हिंदी भाषा में लिखा है महेश दत्त शुक्ल ने। अब हम देख लेते हैं कि जो दूसरी भाषा में लिखा गया है, या यूं कहें जो फ्रेंच भाषा में लिखा गया वो किसके द्वारा लिखा गया था, गार्सा द तासी के बारे में। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि गार्सा द तासी क्या कहते हैं और क्या लिखते हैं, उनके ग्रंथ कौन कौन से हैं ये देखते हैं। देखिए जो गार्सा द तासी हैं वो कहाँ के हैं, वो फ्रेंच एक विद्वान हैं, हैं हो गए, हालांकि ये थे होगा। गार्सा द तासी जो क्या थे, फ्रेंच विद्वान थे, और इनकी पुस्तक का नाम इस्तवार द लिटरेचर एंदुई हिंदुस्तानी, ये बहुत बार पूछा जाता है कई बार एग्जामों में। हालांकि जो N T U G C NET की एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं या जो दे चुके हैं या जो जो बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं उन लोगों को ये सामान्य सी बात है कि हर एक स्टूडेंट के जहन में ये लाइन, ये इनकी रचना का नाम होता है। और ये इन्होंने सबसे पहले क्या किया था कि जो Hindi sahitya ka itihas गार्सा द तासी ने लिखा है, ये एक फ्रेंच विद्वान थे और इन्होंने इसका जो प्रकाशन किया इस बुक का, इस ग्रंथ का, वो उन्होंने किया अठारह सौ उनतालीस और अठारह सौ सैंतालीस। देखिए दो चीजें लिखी है, क्यों लिखी गई? क्योंकि इसका जो पहला प्रकाशन था वो दो भागों में, जो ये ग्रंथ था पहले ये कितने भागों में विभक्त था? दो भागों में। तो पहले भाग का अठारह सौ उनतालीस में और दूसरे का अठारह सौ सैंतालीस में। क्लियर है दोस्तों? अगला देखिए कि द्वितीय संस्करण में तीसरा भाग जोड़ा गया। जब इसका दूसरा संस्करण आया तो उसमें क्या किया कि तीसरे भाग को जोड़ा गया और ये तीसरा भाग था, ये माना जाता है कि ये इसके पहले और दूसरे भागों से भी अधिक विस्तृत था, है ना। तो इसका प्रकाशन कब हुआ? फिर अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में हुआ। ठीक है, इसमें देखिए कि आगे क्या कहते हैं कि हिंदी के साथ साथ उर्दू के कवियों का विवरण, रचनाकारों का विवरण जो है अंग्रेजी वर्णानुक्रम से किया। देखिए जब हम पीछे Itihas lekhan ki पद्धति के बारे में पढ़ रहे तो हमने वहां पर पढ़ा था ये चीज कि कौन-कौन से ऐसे इतिहासकार रहे हैं जिन्होंने इस पद्धति का या वर्णानुक्रम पद्धति को अपनाया है, तो वो गार्सा द तासी पहले हैं। ठीक है, तो यहां पर इन्होंने अपने जो इतिहास ग्रंथ में उसमें किसको रखा है? उर्दू के कवियों को रखा है ज्यादातर, है ना। आगे हम देखेंगे कि किसने उर्दू के कवियों को ना रखते हुए कि, किसको रखा है, हिंदी के कवियों को रखा है। ठीक है, तो यहां पर गार्सा द तासी क्या करते हैं, इन्होंने उर्दू के ज्यादा लेखकों को रखा है, जबकि हिंदी के इनमें कितने हैं, हिंदी के बहत्तर ही उसमें हैं। कुल सात सौ अठतीस कवियों को इन्होंने स्थान दिया है अपने इतिहास ग्रंथ में। क्लियर है दोस्तों? इसका जो हिंदी अनुवाद किया इनके ग्रंथ का, इस्तवार the law literature एंदु हिंदुस्तानी का, तो इसका जो Hindi sahitya ka itihas नाम से क्या किया गया, हिंदी अनुवाद किया गया। और ये किसने किया? ये किया लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने उन्नीस सौ बावन में। ठीक है दोस्तों, तो ये थे गार्सा द तासी। तो इन्होंने सबसे पहले जो पहला प्रयास था वो किसके द्वारा था, वो इस गार्सा द तासी के द्वारा ही किया गया था इतिहास को लिखने का। क्लियर है दोस्तों? और इनका जो इतिहास था ये किसमें था, ये फ्रेंच भाषा में लिखा गया है। ठीक है, तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि इसके बाद इस परंपरा को आगे किसने चलाया। तो ये इतिहास लिखने की जो परिपाटी थी उसमें देखिए अगला नाम जुड़ गया फिर शिव सिंह सेंगर का। तो शिव सिंह सेंगर ने भी अपने इतिहास ग्रंथ को लिखा है। इनके इतिहास ग्रंथ का नाम है देखिए शिव सिंह सरोज। तो ये दूसरा इतिहास ग्रंथ इन्होंने लिखा। उसके बाद पहले फ्रेंच भाषा में शिव सिंह गार्सा द तासी ने लिख दिया और उसके बाद शिव सिंह शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज लिख दी और इसका प्रकाशन अठारह सौ तिरासी में हुआ है। इस ग्रंथ में उन्होंने आठ सौ अठतीस, देखिए उन्होंने कितने, उन्होंने रखे थे सात सौ अठतीस, तो इन्होंने कितने रख दिया अब इसमें आठ सौ अठतीस भाषा कवियों का जीवन चरित्र एवं इनकी कविताओं के उदाहरण इनके इस ग्रंथ में मिलते हैं। हालांकि कुछ एक विद्वान या कुछ एक इतिहासकार ये कहते हैं कि जो ये शिव सिंह सेंगर थे, उन्होंने लगभग एक हज़ार कवियों को इसमें क्या है, जगह दिया, जगह दी है अपने इतिहास ग्रंथ में। तो एग्जैक्ट जो है वो है आठ सौ अठतीस। ठीक है दोस्तों, तो एग्जैक्ट तो नहीं बोल सकते पर ये अनुमानित है कि इतने के आसपास इसमें कवियों को इन्होंने स्थान दिया है। क्लियर है दोस्तों। आगे देखते हैं हम कि उसके बाद किसने हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ नाम लिखा या इतिहास ग्रंथ को लिखने की उन्होंने कोशिश की। तो अगला जो नाम आता है देखिए वो है जॉर्ज ग्रियर्सन। इनके ग्रंथ का नाम है modern vernacular literature of Hindustan और इसका प्रकाशन इन्होंने किया अठारह सौ अट्ठासी में। तो अगर दोस्तों ये जॉर्ज ग्रियर्सन की हम बात करें, ये जो इनका इतिहास ग्रंथ है, देखिए इसी इतिहास ग्रंथ को ही सबसे प्रामाणिक ग्रंथ माना जाता है। प्रामाणिक इस तरीके से कहा जाता है क्योंकि इन्होंने जो है एक तरीके से एक तरीके से क्या किया, नींव का पत्थर साबित हुआ इनकी उनकी ये रचना। ठीक है दोस्तों, क्यों हुई? क्योंकि इन्होंने क्या किया कि इन्होंने कालक्रम के अनुसार विभाजित करने की कोशिश की। देखिए जो पहले वाले दो थे उन्होंने वर्णानुक्रम अनुसार पद्धति को अपनाया, लेकिन जॉर्ज ग्रियर्सन ने क्या किया, इन्होंने काला कालानुक्रम पद्धति को अपनाया है। तो कालक्रम के अनुसार इतिहास का इन्होंने बंटवारा किया या विभाजन किया। ठीक है, तो इसलिए इनके ग्रंथ को थोड़ा हम क्या मानते हैं कि पहले के जो दो ग्रंथ थे उनसे इनके ग्रंथ को ज़्यादा महत्व या ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। तो इसीलिए कहते हैं कि हिंदी साहित्य के इतिहास की नींव का पत्थर इसी ग्रंथ को कहा जाता है। कौन से ग्रंथ को? Modern vernacular literature of Hindustan को। ठीक है दोस्तों, इसका हिंदी अनुवाद किसने किया? किशोरीलाल गुप्त द्वारा हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास नाम से किया गया उन्नीस सौ सत्तावन में। तो ये कुछ एक नाम है, ये आपको बहुत ज़रूरी है याद करना और बहुत सिंपल हैं ये चीज़ें। I hope आप लोगों ने इन चीज़ों को पढ़ा होगा और यहाँ पर आपको थोड़ा सा रिफ्रेश होने का मौका मिल रहा है। हालांकि ये कॉमन सी चीज़ें हैं और जो बिगिनर्स हैं उनके लिए ये चीज़ याद करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बेसिक्स हैं हमारे हिंदी साहित्य के इतिहास में। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो देखिए आगे कहते हैं कि ग्रियर्सन ने अपने ग्रंथ को 11 भागों में बांटा है। कितने भागों में बांटा है इसको? 11 भागों में। आगे हम विस्तार से देखेंगे किन किन भागों में इनको बांटा है इन्होंने। kalvibhajan के तौर, तौर पर हम देखेंगे इनको कि 11 जो भागों में इन्होंने काल को बांटा है इस कालक्रम को, तो वो कौन कौन से हैं। तो जिसमें इस कहते हैं कि इन जो इतिहास ग्रंथ है इस इनका, इसमें इन्होंने क्या किया है, नौ सौ बावन कवियों को शामिल किया है और यह कालक्रम के अनुसार लिखा गया ग्रंथ है। ये मैंने पहले ही बता दिया कि ये किस पद्धति को अपनाते थे, कालानुक्रम पद्धति को। ठीक है, तो इस ग्रंथ में केवल हिंदी कवियों को ही शामिल किया गया। देखिए पहले क्या था, जो गार्सा तासी थे उन्होंने उर्दू के कवियों को शामिल किया, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने हिंदी के कवियों और लेखकों को अपने इतिहास ग्रंथ में स्थान दिया है। ठीक है, जो ग्रियर्सन की दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि मानी जाती है वो यही है कि इन्होंने जो भक्ति काल था उसको इन्होंने स्वर्णयुग नाम दिया है। तो ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि हिंदी साहित्य के भक्ति काल को स्वर्णयुग का स्वर्णयुग किसने कहा है, तो वो नाम दिया है जॉर्ज ग्रियर्सन ने।
क्लियर है दोस्तों, ये थी जॉर्ज ग्रियर्सन के बारे में थोड़ी सी जानकारी कि उन्होंने Itihas lekhan में अपना क्या योगदान दिया है। और आगे देखते हैं हम इसके बाद अगले जो हैं वो है मिश्र बंधु। तो दोस्तों मिश्र बंधु से भी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाता है कि मिश्र बंधुओं में कौन कौन शामिल हैं। तो इसमें ये तीन लोग हैं, देखिए, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी मिश्र। तो आप इसको इस तरीके से याद रखते हैं, गणेश, श्याम और मिश्र। तो देखिए एक के साथ मिश्र लगा हुआ है और जो दो हैं वो है गणेश बिहारी और श्याम बिहारी। तो इनको आप गणेश भगवान और श्याम इन दो नामों से याद रख सकते हैं। क्लियर है दोस्तों। अगला देखिए, <clears throat> इनकी रचना का नाम मिश्र बंधु विनोद है। तो इनकी रचना का नाम क्या है? मिश्र बंधु विनोद है और ये चार भागों में विभक्त है। इसके जो पहले तीन भागों का प्रकाशन दोस्तों 1913 ईस्वी में हुआ, जबकि चौथा भाग का प्रकाशन 1934 में माना जाता है। तो ये डेट्स हैं, ये आपको एज it is ऐसे ही याद रखनी पड़ेगी। कई बार इनको कालक्रम अनुसार भी पूछा जाता है, जितने भी हम इतिहास ग्रंथ अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है, इनको आपने कैसे रखना है, कालक्रम के अनुसार रखना है। तो अब हमारा काम शुरू हो जाता है, क्योंकि कालक्रम अनुसार भी हमसे कुछ एक प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो कहाँ से पूछ लें ये कोई नहीं जानता। तो इसलिए जहां पर भी जो भी डेट्स आ रही हैं हमें क्या करना है, हमें उनको नोट डाउन करना है और याद करना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसके जो तीन भागों का प्रकाशन क्या हुआ, एक साथ हुआ 1913 में, लेकिन जो चौथा भाग आया उसका प्रकाशन हुआ 1934 ईस्वी में। तो आगे देखिए कि इस ग्रंथ की, जो ये मिश्र बंधुओं का मिश्र बंधु विनोद है, इस ग्रंथ की उपयोगिता के बारे में किसने कहा है? स्वयं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा है, जिनका इतिहास सबसे प्रमाणिक और सबसे विश्वसनीय माना जाता है हिंदी साहित्य में, है ना। तो वो भी किसको मानते हैं उपयोगी, किस ग्रंथ को? मिश्र बंधु को। क्यों? क्योंकि उन्होंने खुद स्वीकार किया है कि कवियों के परिचयात्मक विवरण मैंने प्राय मिश्र बंधु विनोद से ही लिए हैं। तो हो सकता है कई बार एग्जाम में ये चीज भी पूछी जाए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो कवियों के परिचयात्मक विवरण हैं वो कहाँ से लिए हैं। तो ये हमें याद रखना पड़ेगा कि वो मिश्र बंधु विनोद से उन्होंने लिए हैं। देखिए बहुत महत्वपूर्ण चीज है ये। आगे हम देख लेते हैं कि इसके बाद जो सबसे बड़ा नाम हिंदी साहित्य में आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ही है और उन्हीं के इतिहास को प्रामाणिक माना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो उनके बारे में देख लेते हैं कि उन्होंने कौन सा इतिहास लिखा। हालांकि ये सब लोग जानते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने Hindi sahitya ka itihas लिखा है और जो भी हिंदी साहित्य का विद्यार्थी है उसे इस चीज़ की जानकारी होना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों हिंदी साहित्य का जो इतिहास है वो 1929 में लिखा गया है। क्लियर है। लेकिन इसकी जो विशेषताएं वो मैं बताता हूं आपको। देखिए इसमें सबसे पहले साहित्य इतिहास को आलोचना से पृथक किया है। आलोचना से पृथक मतलब कि उसका सिर्फ साहित्य के जो इतिहास है उसको सिर्फ आलोचित या विश्लेषित विवेचना करते हैं, वैसा नहीं है। इन्होंने क्या किया, उसको उससे पृथक किया। वो जो तीन सूत्र बताए थे विधेयवादी पद्धति के, उन तीनों को इन्होंने क्या किया, आत्मसात किया। सिंपल आलोचना तक उसे सीमित नहीं रखा। तो ये इनके साहित्य के इतिहास की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है, क्योंकि देखिए इन्होंने जो पहली ही लाइन है जो इनकी हिंदी साहित्य के इतिहास की, वहां पर इनके जो दृष्टि के दृष्टिकोण है इनका, वो सुस्पष्ट झलकता है कि ये क्या कहना चाहते हैं कि जो हमारा साहित्य है वो क्या है, वो आम जनता के जनमानस की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब है। ठीक है, तो देखिए मतलब सिर्फ आलोचना तक ये सीमित नहीं रहे, इन्होंने क्या किया, उन्होंने विश्लेषण किया ठोस परिस्थितियों का। ठीक है, जो भी है। अगला जो देखिए उसके बाद ये कहते हैं कि युगीन परिस्थितियों के संदर्भ में विकास क्रम की व्याख्या। तो वही चीज है कि जैसी भी परिस्थितियां, और जब वातावरण, हम जातीय वातावरण की बात कर रहे हैं कि उस वक्त की जैसी जैसी परिस्थितियां थी उनको उन्होंने क्या किया है, व्याख्या की है। ठीक है दोस्तों, काल विभाग के अंतर्गत 900 वर्षों के इतिहास को चार सुस्पष्ट कालखंडों में इन्होंने क्या किया है, विभाजित किया है। और जिस कालखंड को हम आज भी मानते हैं, कौन कौन से हैं, आदिकाल जिसको वीरगाथा काल ये कहते थे, संवत दस सौ पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक। ये आगे हम विस्तार से पढ़ेंगे कि इन्होंने kalvibhajan कैसे कैसे किया है। तो ये भी इनकी एक बहुत महत्वपूर्ण विशेषता है कि इतने लंबे जो 900 वर्षों का काल था उसको चार भागों में इन्होंने क्या किया, बांटा है। तो रचनाओं के साहित्यिक मूल्यांकन को इन्होंने प्रमुखता दी। इन्होंने क्या किया कि रचना के अंदर जो भी साहित्यकार क्या कर रहा था, रचना कर रहा था, उसकी जो विशेषता थी, ठीक है ना, उसका उन्होंने उस तरीके से मूल्यांकन किया। जैसे हम अभी आगे पढ़ेंगे, जैसे हम भक्तिकाल की बात करते हैं तो उन्होंने उनको चार भागों में बांटा। अगर कोई भक्ति के लिए लिख रहा है, कोई राम भक्ति की बात कर रहा है तो उसको राम भक्ति में रखा, अगर कोई कृष्ण भक्ति के बारे में लिख रहा है तो उसको कृष्ण भक्ति के अंतर्गत इन्होंने रखा है। तो मतलब इन्होंने उनकी जो रचनाएं थी उसका एक तरीके से सटीक विश्लेषण इन्होंने किया है और ये इनके इतिहास की सबसे प्रमुख विशेषता मानी जाती है। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है कि प्रवृत्ति मूलक इन्होंने पद्धति को अपनाया है। क्लियर है दोस्तों। अगला है भक्तिकाल को चार भागों भागों में बांटकर उसे सर्वप्रथम शुद्ध दार्शनिक एवं धार्मिक आधार पर प्रतिष्ठित किया। तो ये तो हम सब जानते हैं कि भक्तिकाल को जो चार भागों में किसने बांटा है, वो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही बांटा है। कैसे बांटा है, आइए हम उसको विस्तार से देख लेते हैं। देखिए जैसे भक्तिकाल था, इन्होंने पहले क्या किया, उसको दो भागों में विभाजित कर दिया, निर्गुण और सगुण। ठीक है, तो निर्गुण के अंतर्गत आते हैं ज्ञानाश्रय और प्रेमाश्रय। अगर हम करें सगुण की बात तो सगुण में आते हैं राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा। इन चीजों को, ये ज्ञानाश्री, प्रेमाश्री, राम भक्ति, कृष्ण भक्ति, इनको हम विस्तार से आगे आने वाले अपनी क्लासेस में देखेंगे। आज हम फिलहाल कर रहे हैं हिंदी साहित्य इतिहास और उसके अंतर्गत हम इसकी इनकी परंपराएं, लेखन की परंपराओं को देख रहे हैं और इतिहास ग्रंथ जो साहित्यकारों ने लिखे। तो ये थे दोस्तों। अब हम देख लेते हैं कि इसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के बाद भी हिंदी साहित्य इतिहास लिखे गए हैं। तो सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने देखिए क्या लिखा, इन्होंने तीन ग्रंथ लिखे। हिंदी साहित्य की भूमिका 1940 में लिखा, और हिंदी साहित्य उद्भव और विकास उन्नीस सौ बावन में लिखा, और हिंदी साहित्य का आदिकाल ये भी उन्नीस सौ बावन में लिखा। तो देखिए इनके तीन ग्रंथों को आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि पहले हम क्या करते हैं, भूमिका लिखते हैं, उसके बाद उसका विकास होता है एक तरीके से, उसके बाद हम लास्ट में क्या बोलते हैं, हम आदि एटसेट्रा वगैरह। तो इसको इस, इस तरीके से याद रखा जा सकता है कि इस, इसका कालक्रम ऐसे है। ठीक है, देखिए पहले हिंदी साहित्य की भूमिका, तो भूमिका का मतलब हुआ हिंदी साहित्य की भूमिका, विकास से मतलब हुआ हिंदी साहित्य उद्भव और विकास, और आदि से मतलब हुआ आदिकाल। क्लियर है दोस्तों? तो ये इन्होंने तीन ग्रंथ लिखे हैं, ठीक है। और आगे इस परंपरा को बढ़ाया डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी ने। तो रामकुमार वर्मा के बारे में देखिए ये कई बार पूछ लिया जाता है कि सबसे पहली बात तो ये होनी चाहिए कि इनके इतिहास ग्रंथ का नाम क्या है। तो इनके इतिहास ग्रंथ का नाम है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। कब लिखा? 1938 में। तो ये जो देखिए संधि काल से भक्ति काल तक, यहां तक का ही वर्णन मिलता है किसमें? इनके ग्रंथ में, ठीक है ना। तो इस चीज को आपने याद रखना है, कई बार एग्जाम में इस चीज को भी पूछा जा सकता है कि आचार्य सॉरी जो डॉक्टर रामकुमार वर्मा थे उनका जो आलोचनात्मक इतिहास है वो कहां से कहां तक है। तो छह सौ तिरानवे से सोलह सौ तिरानवे तक, जो मतलब क्या था, संधि काल से भक्ति काल तक का समय था, वहां तक का इन्होंने क्या किया है, इसमें वर्णन किया है, ठीक है दोस्तों। तो जो रामकुमार वर्मा हैं उन्होंने क्या माना है, उन्होंने स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि माना है। तो ये भी पूछा जा सकता है एग्जाम में कि स्वयंभू को हिंदी का प्रथम कवि किसने माना है, रामकुमार वर्मा ने, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारे जो प्रमुख इतिहासकार और जिन्होंने साहित्य इतिहास लिखे। लेकिन इसके अलावा देखिए यहाँ पर एक आप फोटो दिख रहे होंगे, इमेज, इसमें आपको दिख दिख रहे हैं बहुत सारे नाम, तो आप लोगों को ये नाम भी याद करने हैं और इनको स्मरण करना कोई ज़्यादा टफ बात नहीं है, लेकिन इनमें से आपने क्या करना है कि जो मेन मेन है उनको ही पढ़ना है। तो आप वीडियो को पॉज करके भी इस चीज़ को देख सकते हैं और आपको अपनी बुक्स वगैरह में भी ये कहीं भी मिल जाएंगे कि किन किन इतिहासकारों ने कौन कौन से इतिहास ग्रंथ लिखे हैं। जो पहले मैंने आपको पहले थोड़े से वर्णित किए वो मेन मेन है, उनको आप याद रख लेंगे तो सारा काम आपका चल पड़ेगा। इनमें से आपको थोड़े थोड़े जो देखने हैं, जैसे हिंदी साहित्य का आधा इतिहास और हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास, ठीक है, वैज्ञानिक इतिहास, इस तरीके के जो ये कुछ एक हैं, तो इनको आप याद कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि जो हिंदी साहित्य का जो kalvibhajan aur namakaran है वो कैसे कैसे हुआ है और किस विद्वान ने क्या नाम दिया है, ठीक है दोस्तों। सबसे पहले देख लेते हैं हम कि सामान्य जो सर्वमान्य है कि ये ये kalvibhajan है और ऐसा ऐसा इसका नामकरण है। तो सबसे पहले आता है देखिए आदिकाल। तो आदिकाल का जो समय सीमा है दोस्तों वो है एक हज़ार से चौदह सौ ईस्वी तक। अगला है भक्तिकाल चौदह से सत्रह सौ और रीतिकाल सत्रह सौ से उन्नीस सौ और आधुनिक काल कब से कब तक, उन्नीस सौ से आज तक का जो भी है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आता है देखिए जॉर्ज ग्रियर्सन का kalvibhajan. तो हमने पहले बात की, सबसे पहले कालाक्रम कालक्रम के अनुसार किसने लिखा, वो लिखा जॉर्ज ग्रियर्सन ने ही, ठीक है। तो ये परीक्षा में पूछा जा सकता है कि कालक्रम की दृष्टि से पहला प्रयास किस साहित्यकार ने किया है। अगला है देखिए इसमें कि इन्होंने कितने भागों में, हमने पहले ही बात की थी, ग्यारह भागों में। देखिए चारण काल, धार्मिक पुनर्जागरण, जायसी की प्रेम कविता, ब्रज का कृष्ण संप्रदाय, मुगल दरबार, तुलसीदास, रीति काव्य, तुलसीदास के अन्य परवर्ती, अठारहवीं शताब्दी और कंपनी के शासन में हिंदुस्तान, और उसके बाद लास्ट में लिखते हैं ये महारानी विक्टोरिया के शासन में हिंदुस्तान। तो ये दोस्तों जो ग्यारह भागों में इन्होंने क्या किया है, हिंदी साहित्य का जो इतिहास है या हिंदी जो kalvibhajan इन्होंने क्या किया है, इतने भागों में इसको विभक्त किया है। और सबसे बड़ी विशेषता यही है कि इन्होंने हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को क्या कहा है, चारण काल नाम से अभिहित किया गया है। और ये कई बार पूछा जाता है कि चारण काल नाम किसने दिया है आदिकाल को। ठीक है दोस्तों, तो आप इसको भी याद कर लीजिएगा। और ग्रियर्सन के बारे में हमने पहले बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली कि इन्होंने जो भक्ति काल को स्वर्ण युग के नाम से कहा है। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, इनको आप याद रख सकते हैं। ठीक है, अगला हम देख लेते हैं कि अगला जो kalvibhajan है वो किसके अनुसार है, वो मिश्र बंधुओं के अनुसार है। तो मिश्र बंधुओं ने प्रारंभिक काल, माध्यमिक काल और अलंकृत काल और परिवर्तन काल, ये नाम दिए इन्होंने। तो जैसे जैसे हम आगे चीज़ों को पढ़ते जाएंगे, जैसे हम आदिकाल के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम namakaran के बारे में विस्तार से देखेंगे कि किस इतिहासकार ने किस काल को क्या नाम दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने किस तरीके से काल को विभाजित किया है। और ठीक वैसे ही आगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का kalvibhajan, ये तो आप सब लोग अच्छे से जानते ही हैं कि शुक्ल ने किस तरीके से काल को विभाजित किया है। ठीक है दोस्तों, तो आदिकाल है, पूर्व मध्यकाल है, उत्तर मध्यकाल है और आधुनिक काल है। अगला है डॉक्टर रामकुमार वर्मा। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के बारे में हमने भी पहले ही पढ़ लिया था कि इन्होंने भी क्या किया, कहा है, संधि काल कहा है कि इसको आदिकाल से पूर्वकालीन जो समय था उसे संधि काल या फिर आदिकाल को भी कहते हैं कि इन्होंने आदिकाल को ही संधि काल कहा है। तो इनका जो kalvibhajan है देखिए ये सात सौ पचास से मानते हैं, जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल कब से मानते हैं, वो एक हज़ार से मानते हैं कि वहाँ से जो है हिंदी साहित्य का जो एक तरीके से विकास हुआ है। ठीक है, तो ये आपको याद करनी पड़ेंगी ये चीज़ें। अगला है देखिए, अगला गणपति चंद्र गुप्त का kalvibhajan. तो ये आखिरी है जो प्रमुख प्रमुख हैं, तो इसमें इन्होंने ग्यारह सौ चौरासी से माना है देखिए। तो ये थोड़ा सा आचार्य रामचंद्र शुक्ल से भी थोड़ा सा लेट जा रहे हैं, है ना, कि उसके बाद हुआ है। हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने विक्रमी संवत से किया है, इसको आप ध्यान रखिएगा। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है उन्होंने कब से माना है, वो विक्रमी संवत से मानते हैं। ठीक है, तो जो गणपति चंद्र गुप्त हैं वो कब से मानते हैं? वो ईस्वी से मानते हैं, ग्यारह सौ चौरासी से तेरह सौ पचास जो पहला है पूर्व मध्यकाल, वो तेरह सौ पचास से सोलह सौ ईस्वी तक, ठीक है। तो ये था दोस्तों kalvibhajan aur namakaran। आगे हम अगली वीडियो में देखेंगे कि जो हम आदिकाल के बारे में पढ़ेंगे, आदिकाल की विशेषताएं, वहीं वहां पर हम देखेंगे कि किस साहित्यकार ने या किस इतिहासकार ने आदिकाल को क्या नाम दिया है। वहां पर हम इसको एक एक करके अच्छे से पढ़ेंगे सिलसिलेवार, और वैसे ही हम रीतिकाल में भी इनको देखेंगे कि किसने क्या काल नाम दिया है। यहाँ पर आपने सिंपल साइज को अभी इतना ही याद करने की कोशिश करनी है। I hope दोस्तों आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।